हमारा आज का टॉपिक है the trial. The trial novel German short story writer Franz Kafka का लिखा हुआ है। ये उन्होंने 1914 और 15 के बीच में प्रेग में लिखा था और ये 1925 में पब्लिश हुआ था। इसके कुछ मेन कैरेक्टर्स को देख लेते हैं। Joseph k, जो कि हमारी स्टोरी के प्रोटैगनिस्ट हैं, फ्रॉलिन बर्नस्टर जो कि उनकी नेबर है, कार्ल उसके अंकल हैं, हर्ल्ड उनका लॉयर रहने वाला है, टीटोरली जो कि एक पेंटर है, ब्लॉक एक मर्चेंट है, प्रीस्ट जो कि स्टोरी के लास्ट में अपीयर होंगे, हम, हम इनकी बात स्टोरी के लास्ट में करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसकी समरी। तो कहानी शुरू होती है Joseph k की एक सवेर से। वो सवेरे उठता है, उसका तीसवां जन्मदिन होता है और अचानक से दो पुलिस वाले उसके घर आ जाते हैं और उसके घर की तलाशी लेने लगते हैं और उसे कहते हैं you are under arrest. Joseph एक बैंक का बहुत अच्छा एम्प्लॉय है और उसको पता नहीं है कि उसने क्या क्राइम किया है जो उसे अरेस्ट किया जा रहा है। एकदम उसके साथ वियर्डली बिहेव किया गया और उसे बाद में छोड़ दिया गया। उसे समझ नहीं आ रहा था ये एकदम से क्या हुआ, मतलब उसने ऐसा कौन सा जुर्म कर दिया जो उसको पुलिस वाले पकड़ने आए थे। तो जब पुलिस वाले आए थे तो उसके घर का माहौल काफ़ी ख़राब हो गया। तो उसे अपनी ले-, लैंड लेडी से माफ़ी मांगनी पड़ी। उसकी एक नेबर है फ्रॉलिन, जिससे वो अक्सर फ्लर्ट करता है। फ्रॉलिन के घर पे वो जाता है और फ्रॉलिन को गले से लगाता है और अब फ्रॉलिन उसको किस भी करती है। उसने ये बिल्कुल भी मतलब एक्सपेक्ट नहीं किया था कि फ्रॉलिन उसको किस करेगी, ऐसा भी कभी हो सकता है। तो उस, उसे क्या बोला जाता है कि उसकी सुनवाइयाँ होंगी केस की। तो वो अपनी पहली सुनवाई के लिए जाता है, जहाँ पर उसे सलाह दी जाती है रवैया बहुत ख़राब है, तुम्हें इसे चेंज करना पड़ेगा। और वो जिस जगह पर जाता है वो भी एकदम कोर्ट जैसी नहीं लगती, वो एकदम वियर्ड सी जगह होती है। अ, अगर तुम्हारा रवैया ठीक नहीं रहा तो तुम, तुम्हारा केस बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है। तो इसके बाद वो अपनी नेक्स्ट हियरिंग में जाता है। नेक्स्ट हियरिंग में क्या होता है, एक वहाँ पर एक लेडी होती है जो कि शायद वो वहाँ पर काम कर रही होती है, तो वो उसके साथ फ्लर्ट करती है, उसका वहाँ पर दम घुटने लगता है, तो वो बाहर आ जाता है। फिर उसका मतलब उस लेडी का हस्बैंड भी आ जाता है, तो पहली सुनवाई हो जाती है। अब इसके बाद फ्रॉलिन को वो बहुत सारे, बहुत सारा कांटेक्ट करने की कोशिश करता है, लेकिन फ्रॉलिन उसे इग्नोर कर देती है, जो कि उसकी नेबर थी।
अब वो रास्ते में जाते जाते क्या देखता है, दो पुलिस वाले होते हैं जिन्होंने जो उसे अरेस्ट करने आए थे उनको बुरी तरह से मारा जा रहा है। इस, इस सबको देख वो वो बहुत डीपली डिस्टर्ब हो जाता है। होता है कि उसके अंकल कार्ल जो होते हैं वो उसके पास आते हैं और उसे बताते हैं कि तुम हर्ल के पास जाओ, हर्ल एक लॉयर है, तुम्हें क्या करना चाहिए वो तुम्हें बता देगा। तो वो उसके घर पे जाता है, लॉयर हर्ल के, वो उसके घर पे जाता है और उसकी मेड से फ्लर्ट करने लगता है। और यहाँ पर अंकल कार्ल उसे बताते हैं कि बेटा अगर तुम्हारी ये सब हरकतें रही तो तुम्हारा केस कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, तो कृपया करके ऐसा मत करो। अब वो दोबारा अपने काम पे चला जाता है उस लॉयर से मिलकर। वहाँ पर उसका उसका एक क्लाइंट उसे बताता है कि उसे ट्रिटोरली से मिलना चाहिए जो कि इस एक पेंटर है, वो तुम्हें ज़रूर बताएगा, वो तुम्हारी हेल्प ज़रूर करेगा। तो वो उसके घर पे जाता है, उसका घर बहुत अजीब होता है। तो वो उसको सलाह देता है कि ऐसे केसों में अक्सर क्या होता है कि क्राइम साबित हो जाता है। अब इसको सुनकर वो तो बहुत डर गया। तो अब वो डिसाइड करता है कि मैं तो लॉयर को शूट कर दूंगा। तो वो जब लॉयर के घर पर जाता है तो ब्लॉक एक व्यापारी होता है जो उसके घर पे होता है, वो बेचारा इतने केसेस में फंसा हुआ होता है कि वो वहीं सो जाता है। ब्लॉक जो मर्चेंट होता है उसका भी लॉयर हर्ल्ड है। अब लॉयर अब जोसेफ तो उसे गोली मारने वाला है, तो लॉयर क्या करता है, जोसेफ को पटा लेता है। अब जोसेफ अपने कम काम पर वापस चला जाता है। अब उसके काम पर उसको क्या करना होता है कि एक एक इटालियन क्लाइंट होता है जिसको उसे लोकल चर्च दिखाना होता है। तो वो चर्च में जाता है, एक पादरी होता है यानी कि क्रिस्ट, क्रिस्ट जेल में उपदेश दे रहा होता है। वो एकदम से नोटिस करता है जोसेफ को और उसे एक कहानी बताता है। वो उसे एक कहानी बताता है कि एक आदमी कानून तक पहुंचने की कोशिश कर रहा है और, और दरबारी उसे रोके जा रहा है, उसे अंदर नहीं जाने दे रहे। ऐसे ही वो इंसान बूढ़ा हो जाता है और वो लोग दरवाज़ा बंद कर देते हैं। पहले तो अब तो उसे Joseph k को इस सब का मतलब नहीं समझ आया, लेकिन स्टोरी के बाद में हम इससे डिस्कस करेंगे। अब एक साल बीत जाता है, उसकी हियरिंग होती रहती है, उसके थर्टी फर्स्ट बर्थडे आता है। उसके थर्टी फर्स्ट बर्थडे के दिन वो सेम पुलिस वाले उसे खदान में ले जाते हैं और उसके हाथ पर ज़ोर ज़ोर से वार करते हैं और उसे मार देते हैं। मरते समय बस वो एक ही शब्द बोल रहा था, like a dog, like a dog, यानी कि एक कुत्ते की तरह। सो Franz Kafka ने ये नॉवल एक सटायर के रूप में लिखा है जो कि उस टाइम की चर्च मोनार्की के ऊपर था, उस टाइम के जस्टिस सिस्टम के ऊपर था।
वो उन्हें बता, बताना चाहते थे कि तुम्हारा रूल्स एंड रेगुलेशन बिल्कुल ऐसे ही काम करता है। सो, ये थी स्टोरी Franz Kafka की द ट्रायल की। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.